बच्चो आज हम लोग पाठ नौ जिसका शेशत गुरु नानक देव उस पाठ का प्रशन उत्तर तथा बुक में आए प्रशनों को करेंगे तो आए पहले हम लोग प्रशन उत्तर को करेंगे मौखिक कोशल गुरु नानक देव जी कौन थे उत्तर गुरु नानक देव जी महान संथ थे ख गुरु नानक देव जी ने इश्वर के बारे में क्या बताया उतर गुरु नानक देव जीन ने इश्वर के बारे में यह बताया कि इश्वर एक है और रेकनकन में बसते हैं लिखित कोशल का गुरु नानक देव जी का जनम कब हुआ था? उत्तर गुरु नानक देव जी का जनम 15 अप्रेल 1469 को पाकिस्तान में लाहौर के पास तलवाडी नामक गाउ में हुआ था ख बालक नानक को उनकी माता जी ने कहां भेजा था उत्तर बालक नानक की माता जी ने उन्हें कुछ सामान खरीदने के लिए बाजार भेजा था ग गंगा नदी में कुछ लोग क्या कर रहे थे उत्तर गंगा नदी में कुछ लोग पुरब दिशा की ओर मू करके खड़े होकर सूरज देवता को जल अरपित कर रहे थे गुरु नानक देव जी किस ओर मुग करके जल चड़ाने लगे? उत्तर गुरु नानक देव जी पश्यम की ओर मुग करके जल चड़ाने लगे? अंगा गुरु नानक देव जी ने लोगों को क्या समझाया उत्तर गुरु नानक देव जी ने लोगों को यह समझाया इश्वर पूरफ पच्चिम उत्तर दखिम सब जगा मौजूद हैं वे हमारे अंदर भी बसते हैं आगे हम लोग पाठ में आए कुछ प्रशनों को देखेंगे उचित शब्चुन कर रिक्त स्थान भरो पहला गुरु नानक देव जी का जनम डैश नाम गाउ में हुआ था अप्शन है तलवाडी अबलिक लाहर उत्तर होगा तलवाडी गुरु नानक देव जी का जनम तलवा स्थारी नाम गाउं में हुआ था दूसरा गुरु नानक देव जी ने डैश और फार्सी भासाएं सीख ली थी और अंगरेजी ऑबलिक अर्वी उत्तर होगा अर्वी गुरु नानक देव जी ने अर्भी और फार्सी भासाएं सीख ली थी तीसरा गुरु नानक देव जी की डैस सन 1531 में हुई थी जनम अबलिक मृत्यू आंसर होगा मृत्यू गुरु नानक देव जी की मृत्यू सन 1531 में हुई थी आगे देखेंगे इन शब्दों का बहु वच्चन रूप लिखो क पैसा उत्तर पैसे ख बच्चा उत्तर बच्चे ग भासा उत्तर भाशाएं ग घटना उत्तर घटनाएं बच्चों मैं आशक आती हूँ कि आपको यह प्रश्ण उत्तर अच्छे से समझ में आया होगा और बुक में आये प्रश्णों को अपने बुक में ही करेंगे धन्यवाद